Hello guys, welcome to our YouTube channel Study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए हिंदी की काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज़ लेके आई हूँ, जो कि आपके आगामी कनिष्ठ सहायक एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए, इस सीरीज़ में हम टॉपिक वाइज हिंदी के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और आज का टॉपिक है आपका वर्णमाला व विराम चिन्ह। वर्णमाला व विराम चिन्ह से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आयोग के द्वारा पूछे जा सकते हैं उनको आज के इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो आप सभी लोग हमारी इस क्लास में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज़ ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन है श, श, श एंड ह। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को कहते हैं। तो देखिए हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को कहा जाता है अघोष वर्ण, यानी कि ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, य र ल व व्यंजनों को कहते हैं। य र ल व व्यंजनों को कहा जाता है अंतस्थ व्यंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में ओष्ठ ध्वनि है, इनमें से ओष्ठ ध्वनि है फ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉवल को हिंदी में कहते हैं। तो देखिए वॉवल को हिंदी में कहा जाता है स्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन शब्दों के अंत में अ आता है उसे क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें कहा जाता है अकारांत। अगला क्वेश्चन है, कौन स्वर नहीं है? कौन स्वर नहीं है इनमें से? ब, ब जो है ये आपका व्यंजन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण घोष है? तो देखिए इनमें से घोष वर्ण है आपका कौन सा? द। अगला क्वेश्चन है, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहा जाता है? वर्ण या फिर अक्षर को, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और आपका ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लीजिए क्योंकि पहले ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है आयोग के द्वारा। अगला क्वेश्चन है आपका, वर्णमाला किसे कहते हैं? तो देखिए वर्णमाला कहा जाता है व्यवस्थित वर्ण समूह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कंठ्य ध्वनियां कौन सी है? तो देखिए कंठ्य ध्वनियां हैं इनमें से क, ख।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन बताइए। तो देखिए उच्चारण स्थान के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन है आपका ड, ढ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं? तो देखिए इनमें से अल्प प्राण वर्ण बताने हैं, तो अल्प प्राण वर्ण है इनमें से क और ग। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से नवीन विकसित ध्वनियां कौन सी हैं? तो देखिए इन शब्दों में से नवीन विकसित ध्वनियां हैं आपकी ख और ग। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा घोष वर्ण है? तो देखिए इनमें से घोष वर्ण है आपका म। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक वर्ण व्यंजन नहीं है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका उ। उ जो है ये आपका वर्ण व्यंजन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि ओष्ठ्य नहीं है? तो इनमें से ओष्ठ्य ध्वनि नहीं है त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या मानी गई है बावन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नासिक्य व्यंजन कौन सा है? तो देखिए नासिक्य व्यंजन है इनमें से य। अगला क्वेश्चन है आपका, ए आई वर्ण क्या कहलाते हैं? ए आई वर्ण कहलाते हैं आपके कंठ्य तालव्य। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसे हिंदी की मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है? तो देखिए हिंदी की मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है श्री को। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित शब्दों में किस शब्द के द्वित्व व्यंजन है? तो देखिए निम्नलिखित शब्दों में किस शब्द के द्वित्व व्यंजन है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दिल्ली। अगला देखेंगे, श श श ह कौन से व्यंजन कहलाते हैं? तो देखिए श श श और ह कहलाते हैं आपके ऊष्म संघर्षी व्यंजन। अगला क्वेश्चन है आपका, श ध्वनि किस स्वर के अंतर्गत आती है? करेक्ट आंसर हो जाएगा संयुक्त वर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी शब्दकोश में श का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? तो देखिए हिंदी शब्दकोश में श का क्रम आता है किस वर्ण के बाद? करेक्ट आंसर हो जाएगा क के बाद। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? तो देखिए ज्ञ वर्ण बना है जो, आधा जौ और यो के संयोग से। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और आपसे पूछा जाए कि ज्ञ वर्ण किसके बाद आता है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जौ, क्योंकि ये आधा जौ और यो के योग से बना है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? तो देखिए इनमें से अघोष वर्ण है आपका श। अगला देखेंगे, घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? घ का उच्चारण किया जाता है कंठ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, संयुक्त व्यंजन है आपका इनमें से ज्ञ।
क्योंकि ये दो व्यंजनों के योग से बना हुआ है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है आपका टॉ, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा अमानक वर्ण है? तो देखिए इनमें से अमानक वर्ण है आपका भ। अगला क्वेश्चन है, श वर्ण किसके योग से बनता है? श वर्ण बनता है आपके आधा क और श के योग से, इसीलिए किसके बाद आता है श वर्ण आपका क के बाद, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिंदी वर्णमाला के स्वरों की कुल संख्या कितनी है? तो देखिए हिंदी वर्णमाला के स्वरों की कुल संख्या है ग्यारह, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है? तो देखिए इनमें से स्वर नहीं है आपका जौ, जौ क्या है? व्यंजन है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा ट वर्ग का नहीं है? तो देखिए पांच वर्ग होते हैं व्यंजनों के, तो ट वर्ग का कौन सा नहीं है ये बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर घ, घ जो है ये ट वर्ग का व्यंजन नहीं है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनमें से पश्च स्वर है कौन सा? आ है। अगला देखेंगे, खड़ी पाई जाने वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप कैसे बनाया जाना चाहिए? तो देखिए खड़ी पाई जाने वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप बनाया जाना चाहिए कैसे? खड़ी चौपाई को हटाकर। अगला क्वेश्चन है आपका, विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? तो देखिए विसर्ग से बना शब्द है निस्पृह। अगला क्वेश्चन है आपका, इनमें से कौन सा वर्ण स्वर है? तो देखिए इनमें से स्वर वर्ण है आई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन है कौन सा? य, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से ओ का उच्चारण स्थल कौन सा है? तो देखिए इनमें से ओ का उच्चारण स्थल है कंठ ओष्ठ। अगला क्वेश्चन है आपका, चौ और छ वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? च और छ वर्ण का उच्चारण स्थान है तालु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क ग ज फ ध्वनियां किसकी हैं? तो देखिए क ज ग और फ ध्वनियां हैं किसकी? अरबी फारसी की। अगला क्वेश्चन है, तालव्य व्यंजन है। तो देखिए च छ ज झ इनमें से तालव्य व्यंजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन वर्ण घोष नहीं है? तो देखिए वर्ण घोष तो नहीं है इनमें से। अगला क्वेश्चन है, किस शब्द में री स्वर नहीं है? तो देखिए किस शब्द में री स्वर नहीं है? करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पर आज, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? तो देखिए स्वर के बाद में आने वाली नासिक की ध्वनियाँ क्या कहलाती हैं? अनुस्वार कहलाती हैं। अगला देखेंगे ओ औ किस प्रकार के वर्ण हैं? ओ औ हैं आपके कंठोष्ठ वर्ण है, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में वर्ण है। तो देखिए हिंदी वर्णमाला में कितने? बावन वर्ण हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी को ये सेशन पसंद आ रहा है तो आप लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और आप सभी लोग सेशन ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। और आप सभी को हिंदी की डिटेल क्लास भी प्रोवाइड कराई गई है जिसमें आपको एक एक क्वेश्चन बहुत डिटेल से समझाया जाता है, तो आप डिटेल क्लास के Study with Aim पर हिंदी की क्लासेस फॉलो कर सकते हैं। ये आपके एमसीक्यू वाली क्लास है और इस क्लास में आपको कितने क्वेश्चन आते हैं ये आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कमेंट करके अपना स्कोर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वर ध्वनि के प्रकार हैं। तो देखिए स्वर ध्वनि के प्रकार हैं आपके उपयुक्त तीनों, दीर्घ, प्लुत और ह्रस्व दो तीनों हैं, तो उपयुक्त तीनों ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आधुनिक व्याकरण की दृष्टि से ब वर्ण का वैशिष्ट्य है। तो देखिए करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पर द्योष्ठ, स्पर्श, अल्पप्राण, घोष और निरनुनासिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है आपका, चैप्टर वाइज डेली चलेगा ये, तो आप सभी लोग Study with Aim को सब्सक्राइब कर लीजिए जिन लोगों ने अभी नहीं किया है। और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है मेरा कि शेयर जरूर कीजिएगा इस सेशन को। अगला देखेंगे, निम्न में अर्ध स्वर कहलाता है। तो देखिए इनमें से अर्ध स्वर आपका य कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, महाप्राण ध्वनियाँ व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित है? महाप्राण ध्वनियाँ व्यंजन वर्ग में संबंधित हैं किससे? दूसरे और चौथे वर्ग, व्यंजन वर्ग से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई है। तो देखिए भाषा की सार्थक सार्थक लघुत्तम इकाई कौन सी है? करेक्ट आंसर है आपका ध्वनि, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, इनमें कौन व्यंजन अल्प प्राण है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए अल्प प्राण व्यंजन है इनमें से कौन सा? चौ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कंठ्य ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो देखिए इनमें से कंठ्य ध्वनियाँ हैं आपकी क और ख। अगला क्वेश्चन है, वर्णमाला किसे कहेंगे? वर्णमाला कहेंगे वर्णों के व्यवस्थित समूह को, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिंदी की सौ ध्वनि है। तो देखिए हिंदी की सौ ध्वनि है तालव्य। अगला क्वेश्चन है, कौन वर्ण ओष्ठ नहीं है? तो देखिए इनमें से आ वर्ण ओष्ठ्य नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अल्प प्राण ध्वनियों का समूह कौन है? अल्प प्राण ध्वनियों का समूह है इनमें से च, ज और य। अगला क्वेश्चन है, वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता। करेक्ट आंसर हो जाएगा आकाश। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कौन वर्ण घोष नहीं है? तो देखिए इनमें से घोष वर्ण कौन सा? तो नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपका, किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? तो देखिए अनुस्वार कहा जाता है स्वर के बाद आने वाली नासिक के ध्वनियों को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस शब्द में री स्वर नहीं है? तो देखिए री स्वर नहीं है आपके रिवाज में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से दंतव्य वर्ण है। तो देखिए इनमें से दंतव्य वर्ण है आपका आधा तो, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो देखिए घ का उच्चारण स्थान है कंठ। अगला क्वेश्चन है, हिंदी शब्दकोश के अनुसार संतान सकल सचल सक्षम शब्दों का सही क्रम है। तो देखिए हिंदी शब्दकोश के अनुसार संतान सकल सचल सक्षम शब्दों का सही क्रम है संतान सकल सक्षम और सचल, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न में से महाप्राण वर्ण है। तो देखिए इनमें से महाप्राण वर्ण है आपका थ। अगला क्वेश्चन है, हिंदी शब्दकोश में अंग व अह किस वर्ण के साथ आता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अ के साथ। अगला क्वेश्चन है, श वर्ण किसके योग से बना है? तो देखिए श वर्ण बना हुआ है आधा क और श के योग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द अमात्रिक है? करेक्ट आंसर है आपका अलरव। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अयोग वाक कहा जाता है। देखिए अयोग वाक कहा जाता है विसर्ग को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट वर्ग में किस प्रकार के व्यंजन है? तो देखिए ट वर्ग में है आपके किस प्रकार के व्यंजन? करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा मूर्धन्य, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रयत्न के आधार पर लौ किस प्रकार की ध्वनि है? तो देखिए प्रयत्न के आधार पर लौ है आपकी पार्श्विक ध्वनि। अगला देखेंगे, हिंदी वर्णमाला में अंग और अह क्या है? तो देखिए हिंदी वर्णमाला में अंग और अह है आपके अयोगवाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित व्यंजनों में से कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो देखिए इन व्यंजनों में से संयुक्त व्यंजन नहीं है शौ व्यंजन। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन सा व्यंजन स्पर्श संघर्षी है? तो देखिए स्पर्श संघर्षी व्यंजन है आपका ज। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या है। तो देखिए हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? तैंतीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हिंदी शब्दकोश में श का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका क के बाद। अगला क्वेश्चन है, ए के उच्चारण स्थान का नाम है। तो देखिए ए के उच्चारण स्थान का नाम है इनमें से कंठ तालव्य। अगला है, निम्नलिखित में से कौन वर्ण अंतस्थ नहीं है? तो देखिए इनमें से अंतस्थ वर्ण नहीं है आपका ह। अगला क्वेश्चन है, अघोष वर्ण कौन सा है? अघोष वर्ण है सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हिंदी की तालव्य ध्वनियां हैं। तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंदी की तालव्य ध्वनियां हैं च, छ, ज और झ। अगला क्वेश्चन है, कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका तो। तो ध्वनि आपकी अल्प प्राण ध्वनि है। तो देखिए टॉपिक वाइज आपके क्वेश्चन कवर करने से एक फ़ायदा ये हो जाता है कि कोई भी क्वेश्चन आयोग पूछता है तो आप करेक्ट करके आ सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी के स्पर्श घोष महाप्राण दंत्य व्यंजन ध्वनि है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका आधा थ। अगला देखेंगे, हिंदी के स्पर्श घोष महाप्राण ओष्ठ व्यंजन ध्वनि है। यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आधा फ। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर संवृत है? तो देखिए कौन सा स्वर है जो कि संवृत है, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ई। अगला देखेंगे, हिंदी की मूर्धन्य ध्वनियां हैं। हिंदी की मूर्धन्य ध्वनियां हैं आधा ट, ठ, ड और ढ। अगला क्वेश्चन है, हिंदी की ब ध्वनि है। तो देखिए हिंदी की ब ध्वनि है आपकी ओष्ठ ध्वनि। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दंत्य ध्वनि है। दंत्य ध्वनि है आपके कौन सा, इसमें से तो है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में कौन सा स्वर संवृत है? तो देखिए इनमें से स्वर संवृत है आपका ई। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित ध्वनियों में कौन सी दंत्योष्ठ है? तो देखिए इन ध्वनियों में से दंत्योष्ठ ध्वनि है आपकी व। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित वर्णों में से कौन सा मूर्धन्य ध्वनियों का है? तो देखिए मूर्धन्य ध्वनियों का वर्ण है इनमें से कौन सा, ट, ठ, ड और ढ। अगला क्वेश्चन है, श ध्वनि का उच्चारण स्थान है। तो देखिए श ध्वनि का उच्चारण स्थान कौन सा है? तालव्य है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? तो देखिए पार्श्विक व्यंजन है इनमें से ल व्यंजन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा व्यंजन है जो कि संयुक्त व्यंजन नहीं है बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका श। अगला देखेंगे, य र ल व किस वर्ग के व्यंजन है? करेक्ट आंसर है अंतस्थ व्यंजन है। ये सभी हैं आपके अंतस्थ व्यंजन। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से अर्ध स्वर कौन सा है? तो देखिए अर्ध स्वर है इनमें से य। अगला है, इनमें से कौन संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो देखिए इनमें से संयुक्त व्यंजन नहीं है आपका फ। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और देखिए हिंदी वर्णमाला में संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी है? चार है। कौन कौन से संयुक्त व्यंजन है? श, त्र, ज्ञ और श। ये वाला श, तो ये ध्यान रखेंगे फ आपका संयुक्त व्यंजन नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? तो देखिए इनमें से पार्श्विक व्यंजन बताना है, करेक्ट आंसर हो जाएगा ल। अगला देखेंगे, भाषा विज्ञान की दृष्टि से बड़ा ऊ किस प्रकार का स्वर है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए भाषा विज्ञान की दृष्टि से बड़ा ऊ ये पश्च संयुक्त स्वर है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, व का उच्चारण स्थान है। देखिए व का उच्चारण किया जाता है दंतोष्ठ से, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, कौन सी ध्वनि महाप्राण नहीं है? तो देखिए इनमें से महाप्राण ध्वनि नहीं है ज। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ तालु है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका आई, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन सा व्यंजन संघर्षी है? तो देखिए इनमें से संघर्षी व्यंजन कौन सा है? ह। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा व्यंजन स्पर्श संघर्षी है? तो देखिए इनमें से स्पर्श संघर्षी व्यंजन है ज। अगला क्वेश्चन है, विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? विसर्ग से बना शब्द है इनमें से निस्पृह, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। सेशन आप लोगों ने अभी तक शेयर नहीं किया है, जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए। और आपको बता दूं, इस बार का जो कनिष्ठ सहायक का सिलेबस है उसमें हिंदी आपकी थोड़ा ज़्यादा पूछी जाएगी। लगभग 25 नंबर की आपकी हिंदी कनिष्ठ सहायक एग्जाम में पूछी जानी है। तो आप सभी लोग हिंदी की क्लास डेली देख सकते हैं Study with Aim पर विजिट करके। डेली आपको ये क्लास प्रोवाइड कराई जाएगी Study with Aim के द्वारा और ये क्लास आपकी डेली टॉपिक वाइज चलेगी। तो आप सभी लोगों ने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तालव्य व्यंजन है। तो देखिए इनमें से तालव्य व्यंजन कौन कौन से हैं? चौ छ ज छ, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, कौन वर्ण घोष नहीं है? तो देखिए इनमें से घोष वर्ण नहीं है आपका तो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस शब्द में री स्वर नहीं है? तो देखिए किस शब्द में री स्वर नहीं है बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डी, यानी कि आज में री स्वर नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए यहाँ से आपके विराम चिन्ह से संबंधित क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, तो आप सभी लोग एंड तक इस सेशन में बने रहें। तो देखिए विराम चिन्ह से संबंधित पहला क्वेश्चन है, किस वाक्य में विराम चिन्ह का उचित प्रयोग नहीं है? तो देखिए विराम चिन्ह का उचित प्रयोग नहीं किया गया है किस वाक्य में, करेक्ट आंसर हो जाएगा सुनो सुनो वह गा रही है, इसमें आपका विराम चिन्ह का उचित प्रयोग नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है? तो देखिए विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है इनमें से उपदेशक, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, जहां वाक्य की गति अंतिम रूप से ले विचार के तार टूट जाएं वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए जहां वाक्य की गति अंतिम रूप से ले विचार से तार टूट जाएं वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा पूर्ण विराम चिन्ह। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विराम चिन्ह प्रयुक्त होता है। तो देखिए विराम चिन्ह प्रयुक्त होता है संयोजक चिन्ह के रूप में, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, विराम का अर्थ है, विराम का अर्थ क्या होता है? ठहरना या फिर रुकना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, श्री कामता प्रसाद गुरुजी के अनुसार विराम चिन्हों को किस भाषा से लिया हुआ माना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। श्री कामता प्रसाद गुरु जी के अनुसार विराम चिन्हों को किस भाषा से, अंग्रेजी भाषा से लिया हुआ माना जाता है? ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे। अगला है श्री कामता प्रसाद जी के अनुसार विराम चिन्हों की संख्या कितनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका बीस। अगला है अल्प विराम चिन्ह को पहचानिए। तो देखिए इनमें से अल्प विराम चिन्ह बताना है कौन सा है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, ये आपका है अल्प विराम चिन्ह। अगला है आशीष, राहुल, राजा, शुक्ल और वैभव अपने कार्य में संलग्न है। इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह है। तो देखिए आशीष, राहुल, राजा, शुक्ल और वैभव अपने कार्य में संलग्न है और इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह कौन सा है? अल्प विराम चिन्ह, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए जहाँ एक ही व्याकरणिक कोटि के कई शब्द आए और उनके बीच में संयोजक और व इत्यादि न हो तो अल्प विराम चिन्ह का वहाँ पर प्रयोग होता है। इस पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। आनंद घर आया, थोड़ी देर रुका और चला गया, इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह होगा। तो देखिए आनंद घर आया, थोड़ी देर रुका और चला गया, इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह कौन सा होगा? करेक्ट आंसर है आपका अल्प विराम चिन्ह, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए जहाँ दो से अधिक वाक्यांश आए पर उनके बीच संयोजक न हो तो अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग होता है। जैसे आनंद घर आया, थोड़ी देर रुका और चला गया, तो आपका अल्प विराम चिन्ह कहाँ पर लगेगा? यहाँ पर। अगला देखेंगे, मैं कृष्ण के घर पहुंचा परंतु वह नहीं मिला, इस वाक्य में कौन सा विराम चिन्ह लगेगा? तो देखिए मैं कृष्ण के घर पहुंचा परंतु वह नहीं मिला, इस वाक्य में कौन सा विराम चिन्ह लगेगा? करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पर अल्प विराम। देखिए वाक्य में प्रयुक्त होने वाले अवयवों किंतु, परंतु, पर, लेकिन, भी आदि के पहले अल्प विराम चिन्ह लगता है, जैसे कि मैं कृष्ण के घर पहुंचा परंतु वह नहीं मिला, तो यहाँ पर आपका अल्प विराम चिन्ह लगा है, इसको ध्यान में रखिए आप सभी लोग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, समानाधिकरण शब्दों के मध्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? समानाधिकरण शब्दों के मध्य में अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग होता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। जैसे कि देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने गणतंत्र दिवस के अवसर पर देश को बधाई दी, तो यहाँ पे आपका अल्प विराम चिन्ह लगेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वाक्य में जब एक ही प्रकार की कई संज्ञाएं आए तो उनके बीच किस प्रकार का विराम चिन्ह लगता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका अल्प विराम चिन्ह, यानी कि ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, छंदों में एक चरण की समाप्ति पर किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? करेक्ट आंसर है आपका अल्प विराम, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रामू जो बड़ा अच्छा खिलाड़ी है, कल उसकी टांग टूट गई, वाक्य में उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करें। करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पे लगेगा वाक्य में अल्प विराम चिन्ह। देखिए उपवाक्यों के पूर्व और पश्चात भी अल्प विराम चिन्ह लगता है, जैसे कि रामू जो बड़ा अच्छा खिलाड़ी है, तो यहाँ पे आपका अल्प विराम चिन्ह लग जाएगा, कल उसकी टांग टूट गई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जाना है तो जल्दी जाओ, वाक्य में उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करें। तो देखिए जाना है तो जल्दी जाओ, तो वाक्य में उचित विराम चिन्ह लगाना है, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका लगेगा अल्प विराम चिन्ह। देखिए जाना है तो जल्दी जाओ, ऐसे वाक्य खंडों के बाद भी अल्प विराम लगता है, जैसे कि यहाँ पे अल्प विराम लगा है देखिए, जिसके बाद लगने वाले तो तब वह आदि का लोप हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मेरा कल्याण करो वाक्य में उचित विराम का प्रयोग करें। तो देखिए माँ मेरा कल्याण करो वाक्य में उचित विराम का प्रयोग करना है, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। माँ मेरा कल्याण करो ऐसे वाक्यों में हाँ, नहीं, अच्छा तथा संबोधन कारक के बाद क्या लगता है? अल्प विराम चिन्ह लगता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जब वाक्य में एक समान अधिकरण का प्रयोग होता है तो किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? तो देखिए जब वाक्य में एक समान अधिकरण का प्रयोग होता है तो वहां पर अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मिश्रित तथा संयुक्त वाक्यों में विरोध का भाव प्रकट करने के लिए किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए मिश्रित तथा संयुक्त वाक्यों में विरोध का भाव प्रकट करने के लिए किस विराम चिन्ह का, अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, करणवाचक क्रिया विशेषण में किस प्रकार का विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अर्ध विराम चिन्ह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पूर्ण विराम का प्रयोग किया जाता है। देखिए पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है वाक्य के अंत में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस वाक्य में पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर ऑप्शन डी में छंदों के एक चरण की समाप्ति पर। तो इस वाक्य में पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तुम कब आओगे, इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करें। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा तुम कब आओगे, ये आपका प्रश्न पूछा जा रहा है तो कौन सा चिन्ह लगेगा? प्रश्नवाचक चिन्ह। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आहा तुम्हें पाकर कितना आनंद आ रहा है, वाक्य में उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करें तो यहाँ पे लगेगा आपका विस्मयादिबोधक चिन्ह। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कबीर वाणी के डिटेक्टर थे, इस वाक्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है? तो देखिए कबीर वाणी के डिटेक्टर थे, इस वाक्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका उद्धरण चिन्ह। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संयोजक चिन्ह को किस अन्य नाम से जानते हैं? संयोजक जो चिन्ह होता है इसको जाना जाता है सामासिक चिन्ह के नाम से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भूल सुधारने अथवा शब्द में किसी त्रुटि को सही दिखाने के लिए किस कोष्टक का प्रयोग किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए भूल सुधारने अथवा शब्द में किसी त्रुटि को सही दिखाने के लिए किस कोष्टक का, वर्गाकार कोष्टक का प्रयोग किया जाता है, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विवरण चिन्ह को पहचाने। इनमें से विवरण चिन्ह पहचानना है, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये आपका विवरण चिन्ह है। अगला देखेंगे, पुनरुक्ति व लाघव चिन्ह को पहचाने। पुनरुक्ति व लाघव चिन्ह कौन सा है? देखिए ये आपका पुनरुक्ति चिन्ह हो गया, ये लाघव चिन्ह, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। पाद चिन्ह श्री कामता प्रसाद गुरु जी ने किस नाम से अभिहित किया है? तो देखिए करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पर रेखा। इसे पाद चिन्ह या रेखा कहते हैं। इस चिन्ह के द्वारा महत्वपूर्ण पंक्तियों को रेखांकित किया जाता है। अगला देखेंगे, हंस पद किस विराम का एक और नाम है? तो देखिए करेक्ट आंसर है आपका पूर्ण विराम। हंस पद ये पूर्ण विराम का एक अन्य नाम है, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, तुल्यता सूचक चिन्ह को पहचाने। इनमें से तुल्यता सूचक चिन्ह कौन सा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ये, ये आपका तुल्यता सूचक चिन्ह है। अगला क्वेश्चन है आपका, पाद बिंदु चिन्ह को पहचान की पहचान करें। तो देखिए पाद बिंदु चिन्ह कौन सा है? ये आपका पाद बिंदु चिन्ह है, यानी कि ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, समाप्ति सूचक चिन्ह की पहचान करें। समाप्ति सूचक चिन्ह कौन सा है? देखिए ये आपका समाप्ति सूचक चिन्ह है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस शब्द में ए स्वर नहीं है? तो देखिए वैदिक जो शब्द है आपका, इसमें कौन सा ए स्वर नहीं है।